हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग NSK trophy Kerala T twenty championship की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर DCA Malappuram versus DCA Trichur के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच के, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर करेंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर शारजा रमजान टी टेन के वीडियो मिलेंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर आईपीएल के पूरे टूर्नामेंट के वीडियोस मिलने वाले हैं। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से भी जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपकी जो भी रहेगी वो telegram channel पर ही मिल जाएंगी। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करिएगा at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिल जाएगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में एक बजकर चालीस मिनट पर S T Xavier's college ground Thumba India में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो इक्वली सपोर्टेड है। देखो पिछले कुछ मैचेस के अंदर रन्स बने हैं यहाँ पर, और रन्स इसलिए बने क्योंकि कुछ सीनियर प्लेयर्स खेल रहे हैं कुछ टीम के अंदर। तो वही बात है, यहाँ पर भी आपको एक दो प्लेयर्स है जो, जो कि अगर खेल जाते तो ऐसे 170 प्लस भी स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। बाकी एवरेज 140 150 के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। चेजिंग के आंकड़े इक्वली है, तो टॉस इतना कुछ खाए खास ज़्यादा मायने रखेगा नहीं। MAP की बात करते हैं यहाँ पर, तो MAP ने अभी तक चार मैच खेले, जहाँ से तीन मैच वो जीते, एक मैच वो हारी है। ओपनिंग में कौन है? तो साजिद अजमल एनके और यहाँ पर आनंद कृष्णन दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। देखो आनंद कृष्णन की बात करें तो इन्होंने पहली मैच के अंदर साठ रन की एक बड़ी पारी खेली, इसके बाद बीस रन किए और इसके बाद पिछले दो मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया। टीम के कप्तान है और इनके पिछली टूर्नामेंट की बात करूँ तो इनके आंकड़े खतरनाक थे, यहाँ से 52, 67, 51, 54 जैसे स्कोर किए थे। तो चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हैं यहाँ पर। बाकी साजिद अकमल ने पिछले दो, अ, चार मैच के अंदर दो पारियां अच्छी खेली हुई है। विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे तो आप लोग चाहो तो इस प्लेयर को लेके जा सकते हो। I think यहाँ पर, अ, इन दोनों में से किसी एक को जरूर ट्राई करेगा। इनके अलावा से Nikhil T wicket keeping section से दिखेंगे, जो हमारे लिए परफेक्ट चॉइस है। इस प्लेयर को तो हमें लेके जाना है। एज अ प्लेयर ऐसे वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। अभी तक दो पारियां इन्होंने बड़ी खेली, चौहत्तर और उनचास। तो इन दोनों को हमें, अ, यहाँ से सॉरी यहाँ पर निखिल टी को लेके जाना है। इन दोनों में से किसी एक को लेना है हमें, साजिद अकमल, अ, अजमल और यहाँ पर आनंद कृष्णन, इन दोनों में से किसी एक को लेना है। इसके बाद बात करें जैसे श्री हर्ष वी नायर, जो कि ओवरऑल प्लेयर काफ़ी अच्छा है, लेकिन, अ, पिछले दोनों मैच के अंदर कुछ खास किया नहीं है। ओवरऑल सात मैच के अंदर करीबन इकतीस के एवरेज से एक सौ अट्ठावन रन है।
राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेता है, टॉप ऑर्डर प्लेयर है और अभी तक कुछ खास किया नहीं, तो अभी के लिए इनको स्मॉल लीग के लेके जाना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। अभिराम बी की बात करें तो अभिराम बी लास्ट मैच के अंदर जब खेले थे तब चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी की थी, जहाँ पर एक विकेट निकाला था। तो डिफरेंशियल में इनको लेके जाना चाहो तो जा सकते हो। बाकी रबिन कृष्णन एम की बात करूँ तो एज अ प्लेयर के साथ हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस रहेगा, क्योंकि वो जब भी पिछले दोनों मैच खेले दोनों ही मैच के अंदर हमारे कप्तान रहे, जहाँ पर एक मैच की बात करूँ तो उनचालीस रन के साथ इन्होंने एक विकेट निकाली और लास्ट मैच जब खेले थे तब यहाँ पर दो विकेट निकाली थी। तो ऐसे Rabin Krishnan M very important pick, captain और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस है। अब्दुल रमेश भी पिछले दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट निकाल रहे हैं, एज अ प्लेयर ऐसे वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। अदियान एटी की बात करें, अदियान एटी ओवरऑल तैंतीस मैच के अंदर अड़तीस विकेट है। पहली दोनों मैच का इन्होंने चार चार ओवर्स की पूरी गेंदबाजी की, जहाँ पर एक एक विकेट भी निकाला और एक बार ऐसे सत्रह रन भी किए। लेकिन लास्ट मैच जब खेले थे तब यहाँ पर दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी। तो आई I think ऐसे वैसे तो अच्छा प्लेयर यहाँ पर तैंतीस मैच के अंदर अड़तीस विकेट है, तो इस प्लेयर के ऊपर रिस्क हम लोग ले सकते हैं। आदिल शाह पीएम को सॉरी आदिल शाह एम और यहाँ से निवास पी एम ए, इन दोनों प्लेयर को अभी के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा, थोड़े से रिस्की रहेंगी। बाकी Mohammad Riyas UC very important pick definitely लेके जाना है। और अरशद बसील ने पहली दोनों मैच के अंदर तीन तीन विकेट निकाली और पिछली दोनों मैच के अंदर ऐसा ओवर्स नहीं करवाई। मीन्स के एक बार विकेट ले रहे और एक बार ओवर्स नहीं करवाई। देखो ये जो बंदा है ना, ये थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट है, इनको मौका मिला ऐसे चार ओवर्स अगर पूरी करवाई तो दो तीन विकेट चटका लेगा। तो इनको लेके जाना या नहीं जाना ये बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर सब्सटीट्यूट हुए थे और ओवर्स नहीं करवाई थी। इसके पहले तीन ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी जहाँ पर विकेट ले रहे थे। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है इनको लेके जाना है या नहीं जाना है। यहाँ से मैं रमेश को जैसे रियस को यहाँ पर सजेस्ट करूँगा, इनको लेके जाइएगा। स्टार्टिंग में यहाँ पर रबिन कृष्णन एम और यहाँ पर एम रियस दोनों स्टार्ट करवाएंगे। डेथ ओवर्स में यहाँ पर ए रमेश और अभिराम बी डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे आपको। इनके अलावा बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टार्ट्स और उनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाओ telegram channel को ज्वाइन करो। अभी के लिए बात करें हम लोग ऐसे त्रिचूर की, जो कि चार मैच खेली, तीन मैच जीती, एक मैच हारी। ओपनिंग में कौन है तो ए जे आदिदेव और यहाँ पर वत्सल गोविंद दोनों ने ओपनिंग करवाया। अभी देखो ए जे आदिदेव ने भी पहली दोनों मैच के अंदर ज़बरदस्त परफॉर्म करने के बाद पिछली दोनों मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया। स्टार्टिंग यहाँ से 59 से किया था इन्होंने, इसके बाद बत्तीस रन किए। फिर दो पिछली दोनों मैच की बात करें तो दोनों मैच को मिला के दस रन किए। तो फिर भी एज अ प्लेयर देख लेते हैं, अगर कोई चॉइस ना मिले तो हम लोग इनके साथ कंटिन्यू करेंगे। Vatsal Govind very important pick definitely लेके जाना है। अस्सी रन किए थे इन्होंने सेकंड लास्ट मैच के अंदर और इनको मैंने कई बार एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन मेंशन किया हुआ है, तो आप लोग चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। बाकी as a player very important pick. Jofen Jose very important pick, ये बंदा भी कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए अच्छी चॉइस है, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी बात करें जैसे कल्ली परम्बिल रोहित, रोजित, इनको यहाँ से गणेश रोजित भी बोलते हैं। यहाँ से फ़ैन कोड में इनका नाम आपको गणेश रोजित दिखेगा। जिनका ओवरऑल तीस, पैंतीस, अड़तीस, तीन बड़ी पारियाँ खेली हुई है। अच्छा प्लेयर यहाँ से बैटिंग सेक्शन से दिखेगा, लेके जा सकते हो। उनके अलावा से मोहम्मद आशिक की बात करें तो इन्होंने पहली मैच के अंदर तेरह रन किए थे, विकेटलेस रहे थे, फिर ऐसे सोलह, तेरह, उन्नीस रन किए। लेकिन पिछले टूर्नामेंट के अंदर ऐसे कंटिन्यूसली विकेट्स भी निकाल रहे थे, इवन बैटिंग से भी इन्होंने दो बार अच्छे स्कोर किए थे। तो ऐसे इनको ना आप लोग ग्रैंड लीग वगैरह में जरूर ट्राई करिएगा, क्योंकि इनको लेके जाने के लिए हमें किसी बड़े प्लेयर को छोड़ना पड़ सकता है। ऐसे आशिक को लेने लेके जाने के लिए हमें किसी बड़े प्लेयर के ऊपर रिस्क लेना पड़ सकता है। जैसे मोहम्मद अनस आपके लिए जीएल में पंट प्लेयर के रूप में ऊपर के आ सकते हैं, क्योंकि ये जो मैच होने वाला है ये क्वार्टर फाइनल होने वाला है। वैसे मोहम्मद अनस जो है ना, ये ऐसे क्वार्टर फाइनल सेमीफाइनल जैसी बड़ी मैच के अंदर हमेशा परफॉर्म करते हैं। वो ओवरऑल इस टूर्नामेंट के अंदर एक ही बार इन्होंने 41 रन किए, लेकिन कभी भी बड़ा परफॉर्मेंस दे सकता। तो इस प्लेयर को आप लोग ग्रैंड लीग वगैरह में जरूर ट्राई करिएगा, मोहम्मद अनस को। Sibin P Girish very important pick रहेंगे। पहली मैच के अंदर 25 रन, एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर यहाँ से एक विकेट निकाला, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। ऐसे सिबिन पी गिरीश लेके जाना है। Sharafuddin N M very important pick. अभी तक चार मैच खेले ये ऐसे ये भाई साहब, और चारों ही मैच के अंदर हमारे कप्तान है शराफुद्दीन एन एम। और एक बार फिर से भी हम लोग एज अ प्लेयर के साथ इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे। शुरुआत आप देख सकते हो, तीन विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, और लास्ट मैच जब खेले थे तब यहाँ पर निकाली थी एक विकेट। तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे शराफुद्दीन एन एम। इनके अलावा ऐसे लीसो जोस ओके ओके रहेंगे। यहाँ से कृष्णा आदित्य की बात करूँ तो पूरी ओवर्स करवा रहे हैं हर एक मैच के अंदर, और दो बार उनको विकेट मिली, दो बार विकेट नहीं मिली। तो डिफरेंशियली में अगर कोई चॉइस ना मिले तो ट्राई कर सकते हो। बाकी किरण सागर विकेट टेकर गेंदबाज है, हर एक मैच के अंदर अभी तक विकेट निकालते हुए आ रहे हैं, तो इस प्लेयर को जरूर ट्राई करना है हमें। निपुण बाबू की बात करें तो निपुण बाबू वैसे तो बड़ा नाम है, लेकिन यहाँ पर इस टूर्नामेंट के अंदर कुछ खास किया नहीं। अभी तक पहली मैच के अंदर विकेट निकाली, इसके बाद पिछली दोनों मैच के अंदर कुछ खास किया नहीं है, तो इनको थोड़ा सा रिस्की खेलो तो ट्राई करिएगा। स्टार्टिंग ओवर्स में यहाँ पर शराफुद्दीन एन एम और यहाँ पर जोफिन जोज। डेथ ओवर्स में यहाँ पर शराफुद्दीन एन एम के साथ मोहम्मद अनस ने डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की थी। ये पॉइंट थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ये वाला पॉइंट, क्योंकि अनस यहाँ पर बड़ा नाम है और I think यहाँ से स्टेट लेवल मैचेस वगैरह खेला हुआ प्लेयर है। इनके अलावा बेंच से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, तो जल्दी से जाना है आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो निखिल टी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ से आप लोग अजमल एन के को भी लेके जा सकते हो, ये भी प्लेयर अच्छा है, ये भी टॉप में खेलने वाला प्लेयर है, लेकिन किसी ना किसी एक प्लेयर को तो आपको छोड़ना पड़ेगा, दोनों में से किसी एक को ले लेंगे। यहाँ पर एल जोस को मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, ये काफ़ी नीचे करता है। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर वत्सल गोविंद है, के रोजित है और यहाँ पर ए कृष्णन हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ पर आप लोग टी आदिदेव रिस्की खेलो तो ट्राई करिएगा।
बाकी ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो जैसे एम रबिन कृष्ण है, जोफिन जोज है, एस पी गिरीश है और यहाँ पर ए रमेश भी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी कोई खास ऑप्शंस नहीं है। बॉलिंग सेक्शन जैसे सराफुद्दीन एनम है, के सागर मोहन और जैसे एम रियस यूसी हमारी टीम के अंदर रहेंगी। अभी देखो इनको मैंने ड्रॉप किया जैसे एस बसिल को, लेकिन वो पिछली दोनों मैच के अंदर जैसे विकेट लेस रहे, यानी कि सेकंड लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहे और लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाई। तो अगली मैच के अंदर शायद यहाँ पर 99% चांसेस है कि ये ओवर्स करवाएंगे। तो आप लोग चाहो तो इस प्लेयर को लेके जा सकते हो, किसी प्लेयर को छोड़ के यहाँ पर आप लोग यहाँ से क्या कर सकते हैं, ऐसे सागर मोहन की जगह पर एच बसील को ले सकते हैं। ये यहाँ से वैसे अगर ओवर्स करेगा तो पक्का 2-3 विकेट निकाल लेगा, तो यहाँ से इनको ट्राई कर सकते हैं। बाकी कृष्णा आदित्य भी ठीक ठाक है यहाँ पर। बाकी टीम की बात करें तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी हमारी। कप्तान रहेंगे हमारे यहाँ से शराफुद्दीन एन एम और यहाँ से वाइस कप्तान की बात करो तो यहाँ से एम रबिन कृष्ण हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी अदर चॉइस की बात करो तो अदर चॉइस में यहाँ पर आप लोग एम रईस यूसी को ट्राई कर सकते हैं, वत्सल गोविंद और ऐसे निखिल टी। बैटिंग सेक्शन इन दोनों को आप लोग ट्राई कर सकते हैं। बाकी टीम की बात करूँ तो टीम कुछ इस तरह से ही रहेगी। याद रहे ये जो टीम है ये डेमो टीम है, फाइनल आपको कहाँ पर मिलेगी तो फाइनल मिलेगी आपको टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको जो भी रहेगी वो telegram channel पर ही मिल जाएंगी। तो जल्दी से जाओ telegram channel को ज्वाइन करो। अभी के लिए आ, आप लोग पूरा वीडियो देख लो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।